हेलो गाइस Samsung Galaxy Buds 2 Samsung Galaxy Buds Lite फांडी इसका एक new software अब्डेट आ चुका है जिसके तुरू गाइस यहां पर Samsung ने इसमें एक new features को included किया है साथी काती सारा new ने इसमें changes भी किया गया है जिसके बारे में आगे इसमें इसमें इसके बारे में आगे इसमें इसमें आपको सब्सक्राइब करते हैं Samsung Galaxy Buds Lite Samsung Galaxy Buds को जिसके यह जो new software अब्डेट आया है इसमें आपको 360 Dolby Atoms का support मिलता है जो कि एक new IDO की टेक्नोलजी है और काफी सारे इसमें changes किया गया है जहां भी गई इसमतलब कि यह जो अपडेट है इसका size भी आपको का फिलता बेटर मिलता है और Samsung की सब्सक्राइब को वाइड यानि कि जितने भी Samsung Galaxy Buds से पूरे वाइड में सबकी लिए है सभी जो पीसे अपडेट कर सकते हैं चलिए इसके बारे में आपको details दोता है इसमे सब्सक्राइब करते हैं मत्तब कि अपने हेड को अपडाउन करते हैं तो भी यह वाप करता है साथ हैं यह जो फीचर है इसको जूच करने के लिए आपको जगवत होगी Samsung का जो UI 3.0 है उससे आपकर जो वर्चन के Samsung के डिवाइस हैं उसमें जस्ट यह सपोर्ट करेंगा वो होगा इस पीचर को जूच करने के लिए यह जो अपडेट है इसका जो साइज अजस्ट आपको 3 MB कम भी कियाता है आप यहां पे देख सकते कि Samsung Galaxy जो वर्ट्स टू है उसका वर्चन किया है Samsung Galaxy बट्स लाए पे इसका वर्चन कुछ इस प्रकार से आता है यहां पे इस साथ ही Samsung इसमें big improvement किया है इनके all quality में Bluetooth connectivity की stability है उसमें भी कफ़ी जादा Samsung ने improvement किया है जिससे आपको एक better stability मिलता है तो गईस यहां पी यह कुछ न्यूव अपडेट कि तूर Samsung अपने Galaxy Buds लाइक में Galaxy Buds 2 में यह फीचर से आप यूज कर सकते हैं और वह वर्ट में available है आप इसे कियान को चिन